हेलो दोस्तों, Ok Coaching Centre के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज से हम लोग हेलो एल्केन तथा हेलो एरीन शुरू करने जा रहे हैं। जिस तरीके से अभी तक हम लोगों ने phenol को ख़त्म किया, जिसमें मैंने मात्र आपको तेरह क्वेश्चन दिए थे, जिस तरीके से हम लोगों ने ether ख़त्म किया जिसमें मैंने मात्र आपको पाँच क्वेश्चंस करवाए हैं, उसी तरीके से आज मैं हेलो एल्केन तथा हेलो एरीन, जो आपका छठवां चैप्टर है, chapter number six organic chemistry का पहला चैप्टर, इसको आज मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ class 12th का। <clears throat> तो सभी लोग फटाफट से आ जाइए और अच्छे से मन लगा के पढ़ाई करने लगिए। <clears throat> इसमें मैं मात्र ग्यारह क्वेश्चन आप लोगों को करवाने जा रहा हूँ। कितना क्वेश्चन? मात्र ग्यारह क्वेश्चन। आप कहेंगे सर मात्र ग्यारह क्वेश्चन में क्या होने वाला है, इतने सारे प्रश्न बनते हैं, पेपर में। <clears throat> तो मैं बोल दूँ मात्र ग्यारह क्वेश्चन से ही पूरे हेलो एल्केन तथा हेलो एरीन से क्वेश्चंस आपके board exam में आएंगे। इसकी पूरी ninety plus, ninety percent plus guarantee मैं इसकी दे सकता हूँ कि जो क्वेश्चंस आएंगे <clears throat> वो मान कर चलिए कि, अ, हंड्रेड परसेंट मान लीजिए इसको, हंड्रेड परसेंट इसी में से आएंगे। इक्का दुक्का क्वेश्चन कभी-कभी इधर उधर जाता है, अदरवाइज मान करके चलिए कि, अ, हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि इन्हीं मात्र ग्यारह प्रश्नों में से ही कोई एक प्रश्न या कोई पाँच नंबर का प्रश्न आपके board exam में आएगा। लिख करके ले लीजिए, Vipul sir ने बोला है कि आपके board exam में हेलो एल्केन तथा हेलो एरीन में से मात्र इन्हीं ग्यारह प्रश्नों में से कोई एक प्रश्न आने वाला है पाँच नंबर का, ठीक है ना। Total halo alkane halo arene से लगभग लगभग पाँच नंबर के आसपास में पूछा जाता है, तो उतना लगभग लगभग आएगा। तो एकदम बिल्कुल जुट जाइए तैयारी में, जोश से जोश कम ना होने पाए। सभी लोग एकदम अपना फुल एनर्जी बना करके रखिए board exam तक। आपकी उल्टी गिनती शुरू हो गई है, मात्र पचहत्तर दिन और बचे हैं आपके पेपर के, तो बिल्कुल सभी लोग तैयारी में लग जाइए। <clears throat> देखिए आज से हम लोग शुरू कर रहे हैं और, अ, हेलो एल्केन तथा हेलो एरीन, अ, टॉपिक का पहला प्रश्न हम लोग लेने जा रहे हैं। तो जो लोग अभी तक phenol और ether नहीं पढ़े हैं उसको जा कर के वीडियो वन से अच्छे तरीके से उसको पढ़ ले, और जो लोग पढ़ चुके हैं इसको अच्छे तरीके से, अ, देखें इस वीडियो को और इसको आप लोग नोट्स करते जाएंगे। इसके अलावा <clears throat> अगर आपको जो मैंने पीडीएफ भी दिखाया ये पीडीएफ चाहिए या पूरा chemistry का आपको पीडीएफ चाहिए तो मात्र पाँच सौ रुपये में पूरे सॉल्यूशन के साथ और पूरी परीक्षा में फंसने की गारंटी के साथ आपको मात्र पाँच सौ रुपये में पीडीएफ एक सब्जेक्ट का दिया जा रहा है। इसके अलावा अगर आपको Hindi, English, physics, chemistry, math, bio और भी किसी चीज़ सब्जेक्ट का अगर आपको चाहिए तो हर सब्जेक्ट का हमारे पास रामबाण यानी कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन board exam के लिए अवेलेबल है, बिल्कुल गारंटी के साथ अवेलेबल है। आप कहेंगे सर नहीं आएगा तो, नहीं आएगा तो आपका पैसा रिफंड कर दिया जाएगा, आपका पैसा वापस आपके खाते में भेज दिया जाएगा, इसकी पूरी फुल गारंटी रहेगी।
तो चलिए आते हैं पहले क्वेश्चन पर। <clears throat> कैसे लेना है, स्क्रीन पर आपके नंबर चल रहा होगा, उस पर जाके व्हाट्सएप करिए, आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा, उसी नंबर पर आपको पेमेंट भी करना होगा। <clears throat> पहले क्वेश्चन में बोला है क्लोरोबेंजीन का क्लोरीन परमाणु, क्लोरोबेंजीन का क्लोरीन परमाणु क्लोरोएथेन के क्लोरीन परमाणु की तुलना में कम क्रियाशील क्यों होता है? तो आप बताएंगे कम क्रियाशील क्यों होता है, इसके बारे में थोड़ा सा लिखना है। इसके अलावा क्लोरोबेंजीन <clears throat> की सी एल टू के साथ अपक्रिया, यानी कि जिसको हैलोजनीकरण अपक्रिया हम लोग बोलते हैं। इसके अलावा सांद्र H two S O four से क्रिया, जिसको हम लोग बोलते हैं सल्फोनीकरण अपक्रिया बोलते हैं। ये दो अपक्रियाएं लिखनी है। ये आप देखेंगे कुल मिलाकर के पाँच नंबर का क्वेश्चन है, यानी कि एक नंबर आपको मिलेगा ये लिखने पर, दो दो नंबर की दो रिएक्शन आपको दिए गए हैं। तो आइए यहाँ से शुरू करते हैं। ये रहा आपका आंसर। सबसे पहला आंसर कि क्लोरोबेंजीन का क्लोरीन परमाणु क्लोरोएथेन के क्लोरीन परमाणु से कम क्रियाशील क्यों होता है। <clears throat> तो अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये रहा आपका क्लोरोबेंजीन। क्लोरोबेंजीन का सूत्र क्या होता है? बेंजीन के ऊपर सीएल, बेंजीन के ऊपर सीएल को कहते हैं क्लोरोबेंजीन। वहीं पर क्लोरोएथेन क्या होता है, तो यहाँ देखिए सूत्र लिखा हुआ है C H three C H two C L को कहते हैं क्लोरोएथेन कहते हैं। ठीक है, अब पहले रीजन समझ लीजिए यहाँ पर, तब मैं आगे बढ़ता हूँ, इसको समझाता हूँ। क्लोरोबेंजीन का क्लोरीन परमाणु क्लोरोएथेन के क्लोरीन परमाणु से कम क्रियाशील होता है क्योंकि क्लोरोबेंजीन का क्लोरीन परमाणु एस पी टू संकरित होता है। तो संकरण के आधार पर हम लोग इसका आंसर डिफाइन कर सकते हैं, बता सकते हैं, लिख करके board exam में आ सकते हैं। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को ऑफलाइन क्लास में पूरा डिटेल में अच्छे तरीके से बताया है, समझाया है कि बेंजीन में जो छः कार्बन परमाणु होते हैं उन सभी छः कार्बन परमाणुओं पर कौन सा संकरण होता है, तो उन सभी छः परमाणुओं पर होता है एस पी टू संकरण होता है। और एस पी टू संकरण का मतलब होता है जहाँ पर डबल बॉन्ड होता है वहाँ होता है एस पी टू संकरण, क्योंकि यहाँ पे हर जगह पर डबल बॉन्ड होता है अल्टरनेट पर, इसीलिए इसको बोलते हैं हम लोग एस पी टू संकरण है हर कार्बन के पास। वहीं अगर आप क्लोरोएथेन की बात करेंगे तो क्लोरोएथेन में आप देखिए सिंगल सिंगल बॉन्ड है, यहाँ भी सिंगल बॉन्ड है, यहाँ भी सिंगल बॉन्ड है, इसीलिए इसमें जो कार्बन परमाणु उन पे कौन सा संकरण होगा, उन पे होगा एस पी थ्री संकरण। और इसकी जो क्रियाशीलता का क्रम होता है ये देखिए होता है, यानी कि एस पी थ्री संकरित जो कार्बन परमाणु होता है वो अधिक क्रियाशील, एस पी टू उससे कम, एस पी उससे कम। क्यों? क्योंकि एस पी थ्री होता है सिंगल बॉन्ड में, एस पी टू होता है डबल बॉन्ड में और एस पी होता है ट्रिपल बॉन्ड में संकरण।
अब आप बताइए इन तीनों में से तोड़ना किसको आसान काम है? कहेंगे सर अब सिंगल जो रहेगा उसको तोड़ना आसान काम है, कोई एक आदमी जा रहा है उसको जाओ मार के भाग जाओ, <clears throat> बेचारा कुछ भी नहीं कर पाएगा। यानी कि सिंगल अगर कोई है तो उसको मारना आसान है, यानी कि उसमें अभिक्रिया करना आसान काम है, यानी कि उसमें अभिक्रिया तेजी से होगी, यानी कि उसकी क्रियाशीलता अधिक होगी। वही दो लोग जा रहे हैं, अब जाके मार के दिखाइए, अब थोड़ा सा आपको डर लगेगा, पता चला एक को मारे दूसरा पकड़ ले दौरा करके तो क्या हो जाएगा, <clears throat> क्या होगा। तो आप थोड़ा सा मारने में डरेंगे, यानी कि यहाँ पे अभिक्रिया थोड़ी सी हो जाएगी कम, यानी कि यहाँ पे अभिक्रिया होने का चांस जो होगा थोड़ा सा एस पी थ्री की तुलना में कम हो जाएगा। वहीं पर अगर तीन लोग जा रहे हों तब तो आप दूर से देख के भाग जाएंगे, कहेंगे यहाँ पे हाथ नहीं लगाएंगे पक्का खतरा है। तो जहाँ खतरा होगा मतलब वहाँ पे अभिक्रिया होने का चांस एकदम कम होगा, यानी कि तीनों बॉन्ड को तोड़ना हार्ड काम होगा, इसीलिए यहाँ पे अभिक्रिया बहुत कम होती है। डबल बॉन्ड को तोड़ना उससे थोड़ा सा आसान काम होता है, इसीलिए एस पी की तुलना में थोड़ी सी अच्छी अभिक्रिया एस, एस पी टू में होती है। और सबसे बढ़िया अभिक्रिया किस में होती है? सिंगल बॉन्ड, यानी कि एस पी थ्री में, क्योंकि इसमें सिंगल बॉन्ड ही पाया जाता है। तो अब यहाँ पे आप संकरण पे आ जाइए। <clears throat> अब अगर एस पी टू संकरण है क्लोरीन, अ, क्लोरोबेंजीन में, तो जाहिर सी बात है इसमें अभिक्रियाशीलता हो जाएगी कम, किसकी तुलना में? एस पी थ्री की तुलना में, क्योंकि एस पी थ्री की क्रियाशीलता भी मैंने समझाया ज़्यादा होती है। तो क्योंकि यहाँ सिंगल बॉन्ड है क्लोरोएथेन में, इसलिए इसकी अभिक्रियाशीलता, इस वाले क्लोरीन परमाणु की अभिक्रियाशीलता अधिक होगी, क्योंकि हाई वाला बॉन्डवा जल्दी टूटेगा क्यों, और ये वाला बॉन्डवा जल्दी से नहीं टूटेगा, क्योंकि एस पी टू संकरण है। मेरे ख्याल से आप लोग इसको समझ पाए होंगे। <clears throat> तो यही आपको उठा करके पूरा लिख देना है, यही यहाँ पे देखेंगे तो आप, अ, लिखा हुआ है कि एस पी टू संकरित कार्बन परमाणु से जुड़ा होता है तथा क्लोरोएथेन का क्लोरीन परमाणु एस पी थ्री संकरित कार्बन परमाणु से जुड़ा होता है। यही हो जाएगा आपका एक नंबर का आंसर। <clears throat> अगली अपक्रिया पर जो दिया हुआ था इसमें क्लोरीन से, यानी कि सी एल टू से अपक्रिया, तो सी एल टू से अपक्रिया करवाते हैं। सी एल टू देखिए क्लोरीन क्योंकि एक तरह का हैलोजन है, तो इस अभिक्रिया को हम लोग हैलोजनीकरण अपक्रिया के नाम से भी जानते हैं। तो ये देखिए पहली अपक्रिया, इसमें आप चाहे तो थोड़ा सा लिख भी सकते हैं। लिख क्या सकते हैं <clears throat> कि जब क्लोरोबेंजीन क्लोरीन यानी कि किसी हैलोजन से अवक्रिया करता है तो आर्थोक्लोरोबेंजीन या पैराक्लोरोबेंजीन बनाता है, या दोनों का मिश्रण बनाता है, जिसमें से आर्थोक्लोरोबेंजीन अल्प मात्रा में बनेगा, ये कम मात्रा में बनेगा, अल्प मात्रा में, जबकि पैराक्लोरोबेंजीन मुख्य उत्पाद होता है, यानी कि अधिक मात्रा में बनता है। <clears throat> इसके बाद आप रिएक्शन दिखा देंगे, आराम से आपको नंबर मिल जाएगा। तो रिएक्शन कैसे हुआ ध्यान समझिए। इसको समझने के लिए आपको अनुनाद आना चाहिए। मैंने बहुत डिटेल में आपको पढ़ाया है अनुनाद क्या होता है, आप सभी को मैंने सिखाया है कैसे किया जाता है, ऑनलाइन क्लास में भी ऑफलाइन क्लास में भी। जो लोग अभी तक क्लास नहीं किए हैं। जो लोग दूर के हैं वो लोग Online Classes ले सकते हैं, जो लोग पास के हैं वो लोग आकर के ऑफलाइन क्लास भी कर सकते हैं। <clears throat> तो मैंने बताया था कि बेंजीन में आप देखेंगे, क्लोरोबेंजीन में, क्योंकि यहाँ पे अनुनाद होता है और अनुनाद के कारण <clears throat> इसमें आता है माइनस आई इफेक्ट, इसमें आता है माइनस आई इफेक्ट, जिस सॉरी प्लस आई, सॉरी इसमें आएगा प्लस एम इफेक्ट आएगा, क्योंकि इसके ऊपर प्लस आता है, प्लस एम इफेक्ट आएगा। और प्लस एम इफेक्ट के कारण, प्लस एम का मतलब वही अपना लोन पेयर जब देगा तो उसको बोलते हैं प्लस एम इफेक्ट, क्योंकि हम सभी लोग जानते हैं कि हर क्लोरीन परमाणु के पास होता है तीन ठो लोन पेयर। अब इस तीन लोन पेयर में से एक लोन पेयर देकर के यहाँ पे बॉन्ड बनाएगा तो बॉन्ड घूमेगा, और अनुनाद के कारण आप लोगों को मैंने रटवा रखा है कि इसके आर्थो और पैरा पर क्या होता है, माइनस आ जाता है, यहाँ भी माइनस, यहाँ भी माइनस, यहाँ भी माइनस। तो आकर के कोई जो भी इलेक्ट्रॉन्स नहीं होगा आकर के कहाँ जुड़ेगा, या तो दोनों आर्थो पर जुड़ेगा या तो पैरा पर जुड़ेगा। तो वही कहानी यहाँ पे देखिए रिपीट हो रही है। ये जो सी एल टू परमाणु है ये ऐसा परमाणु है जिसको इलेक्ट्रॉन चाहिए, क्लोरीन को अपना अष्टक पूरा करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन चाहिए होता है। तो ये जाकर के बोलिए अटैक कहाँ करेगा, जहाँ खजाना मिलेगा, जहाँ पे इलेक्ट्रॉन मिलेगा वहीं अटैक करेगा, यानी कि जहाँ पे माइनस रहेगा वहीं अटैक करेगा, क्योंकि जहाँ पे माइनस वहाँ पे इलेक्ट्रॉन ज़्यादा, जहाँ पे इलेक्ट्रॉन ज़्यादा वहाँ पे क्लोरीन का होगा अटैक। तो क्लोरीन परमाणु जाकर के या तो आर्थो पे जुड़ेगा या तो इसका मन करेगा तो जाके पैरा पे जुड़ेगा। तो दोनों ही तरह के प्रोडक्ट बनने की संभावना रहती है, जिसमें से कुछ प्रोडक्ट बन जाते हैं आर्थो पर जुड़ करके, कुछ प्रोडक्ट बन जाते हैं पैरा पर जुड़ करके। जो आर्थो पर जुड़ करके बनता है उसको बोलते हैं आर्थोक्लोरोबेंजीन, जो पैरा पर जुड़ करके बनता है उसको बोलते हैं पैराक्लोरोबेंजीन। ये अनबैलेंस रिएक्शन है, इसको बैलेंस करने की ज़रूरत नहीं है, आप board exam में ऐसे ही लिख करके आ जाइएगा। इसको ये मत सोचिएगा सर एक बेंजीन था तो कहाँ से दो बेंजीन आ गया और बाकी और ये जुड़ा तो वहाँ का एच कहाँ गया, तो जो जुड़ा वहाँ का एच एस से मिलकर के एच सी एल बना लेता है और यहाँ पे दो बार लेना पड़ेगा। तो आप बहुत बैलेंस करने के चक्कर में मत पड़िए, सीधे सीधे आएगा तो यही आपको लिख देना, एक बार आर्थो पर जोड़ करके लिख देना, एक बार पैरा पर जोड़ करके लिख देना, आराम से हो जाएगा।
टुई टुई भैया सामान दे दा। तेल दे दा आधा लीटर वाला।
ना बहुत तेल ना,
कौनो वाला ना होवे। भैया दे दा।
चलो चलो निकलो ना, तेल ना कहाँ से लेना।
चलो।
पल करके इसको समझा देता हूँ। देखिए बहुत डिटेल अगर आपको पढ़ना तो आपको क्लास लेना पड़ेगा, उसमें हम लोग पूरा डिटेल समझाते हैं। अब आप एक पर्टिकुलर क्वेश्चन को बहुत डीप में जा करके मैं समझा नहीं सकता हूँ क्योंकि बहुत समय भी लगेगा और हो सकता है आपको समझ में भी ना आए, क्योंकि जब प्रॉपर एक, एक लय से जब क्लास चलती है तो उसमें समझ में आते जाता है। लेकिन यहाँ पे उसको ले जा करके कनेक्ट करना, हर क्वेश्चन को अलग अलग हेडिंग से कनेक्ट करना, ये थोड़ा हार्ड काम होता है। और दूसरी बात कि आपको उतना अच्छे तरीके से प्रॉपर समझ में भी नहीं आएगा। तो जितने का आपको काम है, क्योंकि अभी हम लोग तैयारी करवा रहे हैं तो तैयारी के पर्पज़ से टू द पॉइंट में बताते हुए आपको आगे बढ़ता हूँ। तो सिंपल सा आपको क्या करना है, क्लोरोबेंजीन जब भी आपका आएगा कि कि हैलोजनीकरण करवाइए या हैलोजन से क्रिया अगर आपका आता है आपके board exam में तो आपको बना देना है क्लोरोबेंजीन। फिर हैलोजन की जगह पे ऑलवेज हमेशा आपको लेना है सी एल टू लेना है, क्लोरीन लेना है। हालांकि लेने के लिए आप फ्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन भी ले सकते हैं, लेकिन आप ज़्यादातर क्लोरीन का इस्तेमाल करिएगा। कहीं कहीं जहाँ पे ब्रोमीनीकरण देगा वहाँ पे ब्रोमीन का इस्तेमाल करना है, मात्र दो ही हैलोजन का इस्तेमाल करना है। इसमें से एक क्लोरीन को आप आर्थो पर जोड़ करके इस तरह से बना दीजिएगा, जिसका नाम हो जाएगा आर्थोक्लोरोबेंजीन, और एक क्लोरीन को आप यहाँ पे पैरा पर जोड़ करके बना दीजिएगा, इसका नाम हो जाएगा पैराक्लोरोबेंजीन। ये रिएक्शन हो जाएगा वहीं पे ख़त्म, एकदम आसान। उसी तरीके से आ जाते हैं सल्फोनीकरण पर, जो अगला दिया था H two S O four से अब क्रिया करवाओ। तो H two S O four से करवाने का मतलब होता है सल्फोनीकरण का अर्थ होता है सल्फोनी, सल्फ्यूरिक अम्ल से क्रिया। तो इसको अगर आपको लिखना रहेगा तो कैसे लिखेंगे, मैंने रिएक्शन यहाँ पे दिखा रखा है, तो आप लोग board exam में थोड़ा सा एक दो, एक दो लाइन लिख लेंगे तब भी ठीक रहेगा, क्योंकि यहाँ पे दो नंबर का क्वेश्चन पूछा हुआ है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे ये दोनों रिएक्शन दो दो नंबर के हैं, तो दो दो नंबर के होने का मतलब है कि आपको थोड़ा सा लिखना भी पड़ेगा, जो कि यहाँ पे लिखा नहीं गया है। मैं बता देता हूँ कैसे आपको लिखना है। लिखना है जब क्लोरोबेंजीन, सॉरी पहले तो आपको ये लिखना है कि सल्फोनीकरण का अर्थ क्या होता है। सल्फोनीकरण का अर्थ होता है सल्फ्यूरिक अम्ल से क्रिया, ये लाइन आपको लिखनी है। इसके बाद आपको लिखना है कि जब क्लोरोबेंजीन की क्रिया सल्फ्यूरिक अम्ल से करवाते हैं तो आर्थोक्लोरोबेंजीन सल्फोनिक अम्ल तथा पैराक्लोरोबेंजीन सल्फोनिक अम्ल बनता है। ऐसे लिख करके आपको छोड़ देना है, फिर रिएक्शन दिखा देना, हो जाएगा। अब रिएक्शन में क्या कहानी रिपीट हो रही है, सेम वही चीज़। और यहाँ पे मैं आपको ट्रिक बता देता हूँ। ट्रिक ये है, जब भी आपको सल्फोनीकरण करवाना होगा तो आप जैसी बात है क्या लेंगे, H two S O four लेंगे। और जब जब आप H two S O four लेंगे तो ध्यान रखना है, क्या रखना है, ध्यान रखना है कि ये दो पार्ट में टूटेगा, ओ एच में और एच एस ओ थ्री में टूटेगा। किस में टूटेगा, ओ एच में और एच एस ओ थ्री में इसका ब्रेकडाउन होता है। यानी कि यहाँ से एच टू में से एक हाइड्रोजन और ओ फोर में से एक ऑक्सीजन निकल करके बनाता है ओ एच, बनाता है ओ एच, और बाकी जो बचेगा एक हाइड्रोजन बचता है और एस ओ और चार ऑक्सीजन में से एक, तीन ठो ओ बचता है, यानी कि एच एस ओ थ्री बनता है, जो कि यहाँ पे थोड़ा सा गलत लिखा गया, इसको आप सही कर लीजिएगा। H two S O four टूटेगा ओ एच में और एच एस ओ थ्री में टूटेगा, ठीक ना। इसको आप लोग अपने से बना लीजिएगा। थोड़ा सा इसमें पी डी एफ में जो लड़का लिखा है भूल गया लिखना, तो ओ एच में और एच एस ओ थ्री में ये ब्रेकडाउन होता है, टूटता है, ठीक ना। अब इसमें ध्यान से देखिएगा, ये जो ओ एच है ये ओ एच माइनस होता है, प्लस लिखा हुआ इसको गलत है, इसको काट के सही कर लीजिए, ओ एच माइनस लिखा जाएगा और एच एस ओ थ्री होता है <clears throat> प्लस होता है। और यही जाकर के जुड़ेगा, क्योंकि इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो जाकर के कहाँ जुड़ेगा, अभी मैंने बताया या तो आर्थो पर या तो पैरा पर। तो एक बार आपको जोड़ देना है या तो आर्थो पर और एक बार जोड़ देना है पैरा पर। जब आर्थो पर जुड़ेगा तो आर्थोक्लोरोबेंजीन सल्फोनिक अम्ल, जब पैरा पर जुड़ेगा तो पैराक्लोरोबेंजीन सल्फोनिक अम्ल बन जाएगा। तो सिंपल सा मैं एक बार फिर से सिंपल कर देता हूँ क्रिया को। जब भी सल्फोनीकरण आएगा आपको हमेशा सल्फ्यूरिक अम्ल लेना है, किसमें तोड़ना है तो सर ओ एच माइनस में, ओ एच माइनस में और H S O three plus में तोड़ना है, और इसी एच एस ओ थ्री को ले जा करके एक बार आर्थो पर और एक बार पैरा पर जोड़ करके लिख देना है। इसके बाद बोल देना है स्वाहा, यानी कि ख़त्म रिएक्शन। ठीक, तो एकदम हलवा रिएक्शन है। ये दोनों ही रिएक्शन सेम टाइप के हैं, दोनों में ही एक ही काम करना है। हेलोजनीकरण आएगा तब भी क्लोरीन को एक बार आर्थो पर, एक बार आर्थो पर, एक बार पैरा पर, उस तरह से सल्फोनीकरण रहेगा तो एच एस ओ थ्री को एक बार आर्थो पर, एक बार पैरा पर जोड़ देना है। तो उम्मीद करते हैं सारे रिएक्शन आपको अच्छे तरीके से समझ में आए होंगे। इसी के साथ ही पाँच नंबर का आपका क्वेश्चन बिल्कुल तैयार हो गया, ख़त्म हो गया। और ये देखिए कितना आसान सा क्वेश्चन है पाँच नंबर का। अगर board exam में आता है तो आप लोग बड़े आराम से ऐसे क्वेश्चन को डील कर लेंगे, करके आ सकते हैं। और ये 2023 में पूछा गया क्वेश्चन भी है board exam में, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपको बहुत अच्छी लग रही हो सीरीज, अच्छी लग रही है तो फटाफट से जा करके गुरु दक्षिणा दीजिए। एक लाइक आपको करना है, एक आपको प्यारा सा कमेंट करना है। सारे रिएक्शन अगर आपको हलवा लगे हों तो लिखिए जा करके कमेंट बॉक्स में हलवा रिएक्शन, हलवा रिएक्शन आप लोग लिख देंगे, मुझे समझ में आ जाएगा कि आपको वीडियो पसंद आ रहा है, यानी कि आपको अच्छा लग रहा है, ठीक ना। इसके अलावा जो भी अगर आपको इसमें सुधार करवाना है वीडियो में, जो भी आपको और डिमांड करनी है, सब कुछ आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख करके कर सकते हैं। मैं अगले वीडियो से आपकी डिमांड के साथ हाजिर रहूँगा, ठीक है। या अगला चैप्टर आपको कौन सा पढ़ना है, कौन सा क्वेश्चन आपको पढ़ना है, वो भी आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख करके हमको बता सकते हैं। इसके अलावा ये जो important question है board exam के, class 12th के हों चाहे टेंथ के हों, मैंने बता दिया कैसे आपको लेना है। उस नंबर पर जा कर के आप लोग आराम से इसको परचेस कर सकते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।